हेलो एब्रिवन तो लास्ट जो दो वीडियो था उसमें हम लोगों ने क्या किया differentiation और integration का कुछ basics formula देखे हैं है की निक तो आग चलो कुछ sums related to differentiation or integration देखता है ठीक है तो देखो पहला ये हो गया differentiation के साथ related sums पहला sum क्या दिया हुआ है y equal to x2 to the power 5 plus x q तो बहुत सिंपल है इसका differentiation dy by dx हम लोगों मालू में है जब भी हम लोग differentiation करते है क्या होता है power आ गया आता है और power gets reduced by 1 तो यह क्या हो जाएगा 5 x to the power 4 प्लस यह क्या हो जाएगा 3 x square differentiation of 10 10 क्या है constant तो constant का differentiation क्या होता है 0 तो यह हो गया इसका answer 5 x to the power 4 plus 3 x square है कि नहीं अभी second वाला देखो second वाला में 2 part multiply हुआ है तो हम लोगों के पास एक formula था अगर 2 अलग-अलग part होता है तो अगर इसको a लोग है और इसको b लोग है तो formula क्या था a differentiation of b plus b differentiation of a है कि नहीं तो यह क्या हो गया 3 x square plus 7 ठीक है अलो फटा-फट करते है so ddx of 6 x 6 क्या है constant बाहर आजाएगा ddx of x 1 plus ddx of 3 constant 0 तो यहां पर क्या बचा 6 plus क्या है हम लोगों के पास 6 x plus 3 so 3 constant बाहर आगया ddx of x square क्या होता है 2 x plus ddx of 7 0 तो यहां पर क्या बचा 3 x square plus 7 into 6 plus यहां पर क्या बचा 6 x plus 3 3 ठीक हो जा इन्टो 6 x तो भी इसको multiply कर जो 63 जा 18 x square plus 67 जा 42 plus 66 जा 36 x square plus 63 जा 18 x तो answer हो गया 18 plus 36 54 x square plus 18 x plus 42 तो यह हो गया second बाला का answer अभी third बाला में देखो क्या दिया हुआ है x equal to एक equation दिया हुआ है हम लोगों को निकालना है velocity at t equal to 3 second तो यहां पर x क्या है displacement ठीक है और displacement velocity निकालना है velocity का formula क्या होता है displacement by time तो velocity v हो गया differentiation of displacement with respect to time ठीक है तो यह हो गया ddt x कितना दिया हुआ है 10t plus 4.9t square so 10 constant है बाहर आ गया ddt of t क्या होगा 1 plus 4.9 constant है बाहर आ गया ddt of t square क्या होगा 2t so हम लोको कितना मिलेगा 10 plus 4.9 into 2 that means 9.8t अभी velocity का पर निकालना है t equal to 3 second तो t के जगा क्या put कर होगी 3 तो यह हो गया 10 plus 9.8 into 3 तो इसको भी plus कर जो कितना आएगा देखो तो यह आ जाएगा total V equals to 39.4 meter percent plus 42 ओके so differentiation हो गया अभी कुछ integration का sums देख लेते हैं तो देखो सबसे पहला वाला जो question दिया हुआ है integration का या फिर हम लोग ने जो सबसे पहला वाला question लिखा हुआ है integration का वो क्या लिखा हुआ है integration अभी इसमें limit है है कि नी पहला day नों सम हैं वो दनों में limit है तिसरा वला जो सम है वो limit के भीना दिया हुआ है तो पहला वाला निमिट किया है zero to five by six क्या दिया हुआ है integration ku xsquare x dx so हम लोग मालूब है integration to xe square x dx क्या होता है ten x और limit क्या है मेरा 0 2 pi by 6 है कि नहीं so मैंने पहला वीडियो में बोला हुआ था पहले क्या होता है हम लोग x के जगा upper limit बैठाएंगे तो यह हो गया 10 pi by 6 बिच में क्या हैगा minus minus 10 क्या हैगा lower limit that means 0 है कि नहीं 10 pi by 6 का value क्या होता है 1 by root 3 10 0 हो गया 0 तो हम लोग का इसका answer क्या हैगा 1 by root 3 ठीक है similarly चलो second वाला देखते है तो second वाला क्या है integration 1 by v dv integration 1 by x क्या होता है log x so 1 by v क्या होगा log v है कि नहीं limit क्या है v1 से v2 so v सब से पहले क्या लेगा log upper limit minus log lower limit जब minus होता है तो उसके हम लोग कैसे लिख सकते है in the form of division तो यह हो गया v2 by v1 तो यह हो गया second वाला कांस है ना थर्ड वाला देखो ठीक है integration है सबको अलग अलग लिख दो so यह हो गया integration 6x plus integration 5x square minus integration 2x cube plus integration 1 by x square so 6 constant है बाहर आएगा है कि नहीं integration x यहां पर यहां गया dx integration यहां पर बच गया x dx plus 5 बाहर आगया यहां पर बच गया integration x square dx minus 2 constant है बाहर आगया बच गया x cube dx plus यहां पर बच गया integration 1 by x square dx ठीक है so integration x dx क्या होता है differentiation में power decrease हो जाता है integration में क्या होता है power increase हो जाता है तो यह हो गया 6x square divided by the increase power 2 प्लस ये क्या होगा 5 ये हो जाएगा x square के जाएगा x cube divided by 3 minus ये हो जाएगा x to the power 4 divided by 4 और x square मतलब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना integration x to the power minus 2 dx ठीक है तो ये cancel होगा ये होगा 3x square ये होगा plus 5 by 3 x cube ये cancel तो minus x to the power 4 by 2 और ये वाला देखो ये क्या होगा minus 2 plus 1 तो minus 2 plus 1 क्या होगा minus 1 divided by minus 1 तो ये plus minus क्या होजाएगा minus ये minus 1 मतलब मैं इसको लिख सकता हूँ 1 by x plus एक integration constant okay thank you